हेलो दोस्तों मैं हूँ आरेन और आप देख रहे हैं Herbal24 आज अब बात करने जा रहे हैं कि गर्मियों में लीची का जूस क्यों पीना चाहिए गर्मियों में लीची का जूस इसलिए पीना चाहिए क्योंकि ये आपको ठंड़क पहुचाता है और dehydration से बचाता है गर्मियों में हमारा शरीर ज्यादा पानी खोता है इसलिए लीची का जूस आपको hydrate रखता है और आपको fresh field कराता है इसमें मौज़ोद nutrients आपके शरीर को energy देते हैं और आपको गर्मी से बचाने में मदद करते हैं तो गर्मियों में लीची का जूस पीना आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है और आपको refreshment provide कर सकता है लीचे के जूस को किस तरह पीना चाहिए जिससे वो आपके लिए ज्यादा beneficial हो तो चले जानते हैं गर्मियों में लीची का जूस पीने के लिए आप उसे ठंडा करके या आईस के साथ सर्फ कर सकते हैं ठंडा लीची जूस आपको भी ज्यादा refresh कर सकता है आप चाहे तो उसे थोड़ा नमक और काला नमक को मिलाकर पी सकते हैं जो आपको electrolytes provide करेगा और dehydration से बचाएगा तो ठंडा लीची का जूस पीने से आपको गर्मी से ठंड़क मिलेगी और refresh feel होगा तो आपको जानते हैं लीची के जूस को किस समय पीना सही रहेगा लीची के जूस को आप किसी भी समय पी सकते हैं तो चली जानते हैं लीची के जूस को पीने से आपको कई फायदें बिल सकते हैं लीची के जूस में आपको vitamin C, B, potassium और antioxidants प्रोवाइड करता है ये आपके immune system को boost करता है skin और hairs को improve करता है digestion को regulate करता है और energy level को भी increase करने में मदद करता है इसके अलवा लीची जूस आपके body को hydrate रखता है और आपको गर्मी में ठंड़क पहुचाता है तो लीची के जूस को save and करके आप अपने health को overall well-being को improve कर सकते हैं क्या लीची का जूस पीने से कुछ नुकसान भी हो सकते हैं? हाँ लीची का जूस पीने से आपको कुछ नुकसान भी हो सकते हैं अगर आप इसे बहुत अधिक मातरा में consume करते हैं लीची में natural sugar होता है और अगर आप इसे बहुत ज़्यादा पीते हैं तो ये आपके blood sugar level को बढ़ा सकता है इसके अलावा लीची के seeds और पील में एक compound होता है जो hypoglycemic या low blood sugar को cause कर सकता है अगर आप इसे बहुत अधिक consume करते हैं इसलिए आपको लीची का जूस साबधानी से पीना चाहिए ताकि किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो तो friends अगर आपको हमाई दी हुई जानकरी पसंद आई हो तो वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करें Thank you